दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है कि बागेश्वर धाम में बहुत सी शक्तियां हैं। बागेश्वर धाम में धीरेन्द्र शास्त्री जब लोगों की अर्जियों का निवारण करते हैं तब वो कभी-कभी एक तिथि भी बताते हैं, तो दावा करते हैं कि उस तिथि पर उनकी समस्या का निवारण हो जाएगा। ऐसे में एक घटना आपको बताने जा रही हूँ। दोस्तों, बागेश्वर धाम जाकर एक विदेशी लड़की ने फेंक दिया बागेश्वर धाम का प्रसाद। फिर उसके साथ जो हुआ उसे देखकर सभी लोग चौंक गए। आप बने रहिए वीडियो में अंत तक, हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। कुछ समय पहले की बात है, एक विदेशी लड़की जो बहुत ही ज़्यादा मॉडल थी और कम कपड़े पहनती थी, बागेश्वर धाम घूमने के लिए आई। लेकिन जैसे ही वो बागेश्वर धाम पहुंची तो वहां पर उसने देखा कि लोग पूजा पाठ कर रहे हैं और कई लोग तो लौटते हुए मंदिर की परिक्रमा कर रहे हैं। ये सब देखकर वो हंसने लगी और उनको देहाती गवार कहने लगी। फिर वो दिव्य दरबार की तरफ गई तो गुरुजी वहां पर दरबार लगाए हुए थे और बिना बताए ही लोगों की समस्याओं को पर्ची पर लिख रहे थे और वहां पर कई हजारों की संख्या में लोग खुले आसमान के नीचे बैठे हुए थे। ये देखकर वो थोड़ी सी अचंभित जरूर हुई, लेकिन फिर भी उसने इस पर ध्यान ना देकर इसे एक पाखंड समझा और फिर मंदिर की तरफ निकल गई। उसने मंदिर में दर्शन किए और जब उसके साथियों ने कहा आओ प्रसाद ले लो तो उसने मना कर दिया, क्योंकि वहां पर ढेरों मक्खियां भिनक रही थी। तो उसको इस चीज से बहुत ही घृणा आई और उसने प्रसाद लेने से मना कर दिया। लेकिन दोस्तों के कहने पर जब उसने प्रसाद लिया तो उसने प्रसाद को खाया नहीं बल्कि वहीं पर फेंक दिया और कहने लगी, यहाँ पर सब पाखंड चल रहा है और लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। यहाँ सब लोग अनपढ़ गवार लोग ही हैं, कैसे कोई पत्थर की मूर्ति चमत्कार कर सकती है, और यदि कर सकती है तो मेरे साथ करके दिखाए। और फिर उसने अहंकार बसाकर जोर से लात मंदिर की सीढ़ी पर मार दी। फिर कुछ देर बाद ऐसा चमत्कार हुआ, वो एक बहुत ही बदसूरत जानवर में बदल गई। ये देखकर सभी लोग चौंक गए और जय श्री राम, जय बागेश्वर बालाजी के नारे लगाने लगे। जब उन लोगों ने अपनी गलती का प्रायश्चित किया तो कुछ देर बाद लड़की पहले जैसी हो गई। दोस्तों, बागेश्वर धाम में साक्षात बालाजी विराजमान हैं और यदि आप भी बागेश्वर धाम के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को कम से कम तीन लोगों तक जरूर शेयर करें ताकि और भी लोग ऐसी संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर सकें। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।